हेलो फ्रेंड्स, आज मैं जो रेसिपी लेके आई हूँ, उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आएगी। पसंद आए तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दो प्याज लेंगे, उसको हम छील लेंगे। छीलने के बाद हम इसे चॉपर में चॉप कर लेंगे। चॉपर में बहुत अच्छे से चॉप होते हैं। एक कड़ी पत्ता, मैंने फ्रेश कड़ी पत्ता लिया है, कड़ी पत्ता लूँगी, उसके आठ दस पत्ते मैं तोड़ लूँगी। तोड़ने के बाद उसे अच्छे से वाश कर लूँगी। वाश करने के बाद उसे कट करूँगी और मैं जो प्याज मैंने कट किए हैं उसमें चॉपर में उसमें डाल दूँगी। डालने के बाद अब हम चॉप कर लेंगे प्याज को। देखिए फ्रेंड, प्याज और कड़ी पत्ता हमारा अच्छे से चॉप हो गया है, क्योंकि जो कड़ी पत्ता है बहुत हेल्दी है। वैसे तो हम नहीं खाएं, जब इस तरह से खाते हैं तो बहुत ही ज़्यादा, आप कभी भी आप प्याज में कड़ी पत्ता डाल के देखिए, बहुत ही अच्छा टेस्टी लगता है। अब इसे एक अलग प्लेट में निकाल लेंगे। निकालने के बाद अब इसमें हम कुछ ड्राई मसाले ऐड करेंगे, थोड़ा सा अजवाइन डालेंगे और हम डालेंगे थोड़ा सा नमक। नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। थोड़ा सा मिर्च पाउडर डालेंगे और हरी मिर्च का, हरी मिर्च भी आप डाल सकते हो। और इन चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फ्रेंड्स, एक आटे की लोई लेंगे और उसे चकले पर बेल लेंगे। बेलने के बाद हम थोड़ा सा देसी घी लगाएंगे और अब इसमें हम प्याज का जो मिश्रण है उसको डाल देंगे और जिस प्रकार से हम चौरस पराठा बनाते हैं उस तरह से हम शेप देंगे। आप कभी भी फ्रेंड, जब भी अपने प्याज के पराठे या आपके प्याज फटते हैं कोई भी पराठा, तो आप चौरस पराठा बनाए, कभी नहीं फटेंगे। तो हम इस तरह से बेल लेंगे। बेलने के बाद देखिए अब हमारा तवा भी गर्म है। अब इसमें हम डाल देते हैं रोटी, पराठा डाल देते हैं और दोनों तरफ से अच्छे से सेक लेंगे और दो थोड़ा सा एक तरफ देसी घी लगाएंगे तो पराठा हमारा अच्छे से सेक गया है। तो देखिए प्याज और कड़ी पत्ता का कितना टेस्टी पराठा बनकर तैयार हुआ है। आप इस पराठे को दही के साथ या रायते के साथ, लंच breakfast, कभी भी चाय के साथ खाइए, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है, हेल्दी भी है। फ्रेंड्स, प्याज और कड़ी पत्ता का पराठा तैयार है। आप इस तरह से खाइए कड़ी पत्ता और प्याज, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। गर्मी में इसका करना चाहिए सेवन। वीडियो कैसी लगी प्लीज़ कमेंट्स। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.